हेलो दोस्तों, Samsung A53 इसका मॉडल है और ये फ़ोन फुल्ली डेड है। सबसे पहले चार्जर लगा के देखेंगे कितना एम्पियर बन रहा है। यहाँ पे देखो 0.1 आके स्टक हो रहा है, ठीक है, आगे नहीं बढ़ रहा है। अभी देखेंगे डीसी पावर सप्लाई में क्या रीडिंग आ रहा है, फिर आपको बोलते हैं कहाँ पे इसका प्रॉब्लम है। मेरा डीसी पावर सप्लाई का जो वोल्टेज सेट है फोर वोल्ट फाइव एम्पियर, ठीक है। यहाँ पे देखो 139 में आके 40 में आके रुक जा रहा है, ठीक है, स्टॉक हो रहा है। अगर यहाँ पे डीसी पावर सप्लाई में अगर आपका ढाई सौ तीन सौ आ रहा है, फिर जीरो हो रहा है, या तो स्टॉक हो रहा है, या तो कुछ भी पॉइंट आ रहा है फिर स्टॉक हो रहा है, या तो जीरो हो रहा है, आपको डायरेक्ट आना है सीपीयू के अंदर, इधर उधर भाग के कुछ फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अगर ऑटो एम्पियर बांधता है तो कहीं ना कहीं पे शॉर्ट है। ये जो 140 139 आके स्टक हो रहा है, इसका मतलब सीपीयू और इसका जो M M C U F S है इसका बीच में सही से कनेक्ट नहीं हो रहा है, उस पॉइंट ड्राई हो गया है, इसका वजह से ये कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। इसका वजह से हम लोग का डीसी पावर सप्लाई में उस रीडिंग आके स्टक होता है। किसी किसी फ़ोन में डेढ़ सौ, किसी किसी फ़ोन में दो सौ, ढाई सौ, ठीक है, और कुछ कुछ फ़ोन में ढाई सौ तीन सौ आता है, फिर जीरो भी हो जाता है, ठीक है। और आज का डेट में जितने भी फ़ोन आ रहा है, ये फ़ोन एक्चुअली फाइव जी है और ये फाइव जी सी पी यू लगा है यहाँ पे देखो। आज का डेट में जितने भी सारे फ़ोन आ रहा है, इसका जो सी पी यू होता है, सी पी यू में बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, इसके वजह से सी पी यू बहुत ओवर हीट होता है। ओवर हीट होने का वजह से जो सी पी यू के अंदर में जो बॉल वगैरह है ये सब ड्राई हो जाता है, लाइन छोड़ देते हैं, डिस्कनेक्ट होते हैं, बोर्ड से डिस्कनेक्ट होते हैं ज़्यादा हीट होने के वजह से। अभी जो सीपीयू रिमूव हो रहा है, ये मैंने हीट रखा है थ्री थर्टी, एयर जो है ये एयर फाइव सिक्स के अंदर में है, ठीक है। आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हो, कुछ दिक्कत नहीं है, लेकिन आराम से करना है। कभी कभार ऐसा होता है सीपीयू आपने रिबोल किया फिर भी सेम प्रॉब्लम, तो फिर आपको यू एफ एस या तो एम एम सी को रिबोल करना पड़ेगा। बहुत सारे फ़ोन में ऐसा भी होता है पावर आईसी को भी रिबोल करना पड़ता है, ठीक है।
तो आपको देखना है, स्टेप बाय स्टेप चेक करना है, काम करना है। At first CPU head of department है ना दोस्तों। तो मैंने इस सीपीयू को रिमूव किया है, ब्लोअर का हीट रखा three thirty, three thirty heat रखा है ब्लोअर का। आप अपना ब्लोअर का हिसाब से वो हीट दीजिए। मेरा ब्लोअर में थ्री थर्टी में आराम से उठ जाता है, लगभग दो मिनट हीट करना पड़ता है, दो ढाई तीन मिनट तक हीट करना पड़ता है, ठीक। एक्चुअली सीपीयू जो है ना, सीपीयू को निकलना चाहिए थ्री हंड्रेड हीट में, थ्री हंड्रेड हीट में निकलना चाहिए सीपीयू को। उसमें आपका लगभग आठ नौ मिनट दस मिनट तक हीट देना पड़ेगा, फिर जाके निकलेगा। अगर आप थ्री हंड्रेड हीट में आईसी को निकालेंगे तो आपका एक भी आईसी ख़राब नहीं होगा, ठीक। हम लोग को जल्दी चाहिए, हड़बड़ी में चाहिए जल्दी। दस मिनट में एक फ़ोन को रिपेयर करना है, बीस मिनट में एक फ़ोन को रिपेयर करना है, इसके वजह से ज़्यादा हीट देना पड़ता है, थ्री थर्टी, थ्री फोर्टी, किसी किसी भाई ने फोर हंड्रेड भी हीट रखते हैं। हम खुद शुरू शुरू में four hundred, four twenty five, four thirty इस तरह हीट रखा था शुरू शुरू में। उस टाइम क्विक का आठ सौ पचास का कुछ ब्लोअर था, एक चाइना ब्लोअर, उसी में, ठीक। तो आज का डेट में अगर आप फोर हंड्रेड हीट रखेंगे तो आपका मदरबोर्ड तो हंड्रेड परसेंट ख़राब होगा ही होगा, उसके साथ में आपका आईसी भी ख़राब हो जाएगा। और ये मदरबोर्ड बहुत ही हल्का पतला सा रहता है, ज़्यादा टाइम दो, हड़बड़ी मत करो, आराम से काम करो, ठीक। और जो दो एक पॉइंट निकल गया है यहाँ पे देखो, ये सब एनसी पॉइंट है, कुछ दिक्कत नहीं है, आप कंटिन्यू करते रहो। अगर निकल भी जाता है दो एक पिन तो कुछ परवाह नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिला के मेरा बात यह है, आज का डेट में जो भी फ़ोन आ रहा है सबसे पहले आप लोग सीपीयू में फोकस करो, क्योंकि सीपीयू ज़्यादा हीट होने का वजह से आपका फ़ोन डेड हो रहा है। डीसी पावर सप्लाई में कुछ लोगों कुछ रेटिंग आके स्टॉक हो रहा है। आप चार्जर लगाएंगे वहाँ पे जीरो पॉइंट वन रेटिंग आएगा, जीरो पॉइंट टू रेटिंग आएगा, स्टॉक होगा। किसी किसी फ़ोन में मतलब ऐसा लग रहा है कि चार्ज हो रहा है लेकिन सेट ऑन नहीं हो रहा है। ये सब फ़ोन का एक ही सोल्यूशन है, सीपीयू।
तो दोस्तों सीपीयू को मैंने इस फ़ोन को निकाला 330 हीट में रख के, और इसका जो ब्लैक पेस्ट है, वाइट पेस्ट है, जो भी पेस्ट है, इसको मैंने रिमूव किया है 320। और अभी जो रिबॉलिंग करने का टाइम में जो हीट रहेगा 320 हीट रहेगा। और जो मेरा पीपीडी पेस्ट है वो इसमें यूज़ करेंगे 183 डिग्री, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह मैंने इस फ़ोन को रिपेयर किया है। और दोस्तों मैंने Facebook Page ओपन कर लिया है बिग मोबाइल रिपेयरिंग नाम से, बिग मोबाइल रिपेयरिंग। उसमें अगर आप लोग फेसबुक में वीडियो देखना पसंद करते हो तो वहाँ पे जाइए और फॉलो कर दीजिए। मैं उस पेज का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से भी जाके फॉलो कर सकते हो, ठीक है। और आप लोग चाहे तो मेरा पेज को बड़ा भी कर सकते हो, शेयर करके, लाइक कमेंट करके, ठीक है। अभी देखो बैठने का टाइम में भी उतना ही हिट रहेगा 330। लेकिन एक बात है, अब किसी भी आईसी को अगर रिमूव करते हैं, आईसी के आसपास में जो भी छोटा बड़ा आईसी है, हर एक आईसी को अच्छे से कवर कर लीजिएगा। खास करके खास करके अगर आप सीपीयू को रिबल कर रहे हैं, उसका साथ में कुछ छोटा बड़ा आईसी है, उसमें ब्लैक पेस्ट वाइट पेस्ट किसी भी तरह का पेस्ट अगर है तो ध्यान से भैया हर एक आईसी को अच्छे से कवर करना पड़ेगा, नहीं तो क्या होता है ज़्यादा हीट होने की वजह से आसपास का जो भी आईसी है उसका अंदर का जो पॉइंट वगैरह है ये डिस्कनेक्ट होता है, ठीक है। बाद में आपका फ़ोन में प्रॉब्लम होता है, ऑन नहीं होता है, अगला वगैरह प्रॉब्लम देता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह मैंने इस फ़ोन को रिपेयर किया है, आपने देखा है। अभी अभी देखते हैं क्या ये फ़ोन अभी ऑन हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्या चार्ज हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। पहले तो कुछ भी नहीं आ रहा था, आपने सब कुछ देख लिया है। यहाँ पे देखो दोस्तों चार्जिंग लोगो आ गया, तो यानी ये फ़ोन सक्सेस हो गया। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you.